दोस्तों, आज की इस video में मैं आपको WhatsApp banking के बारे में बताने वाला हूं। अभी कुछ समय पहले कुछ प्राइवेट बैंकों ने WhatsApp banking शुरू किया है, जिसमें अगर आपके बैंक अकाउंट से आपका मोबाइल नंबर लिंक रहेगा तो आप अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से बैंकिंग की काफ़ी सारी सर्विसेज का फ़ायदा उठा सकते हैं। इस सर्विसेज की खास बात यह है कि ये नो चार्ज है, इसमें कोई आपको चार्ज वगैरह पेड करने का ज़रूरत नहीं पड़ता है। अगर आपका ICICI bank, Kotak bank या HDFC bank में अकाउंट है तो आप WhatsApp banking का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इन्हीं तीन बैंकों ने अभी WhatsApp banking को चालू किया है। तो आज की इस video में मैं आपको कंप्लीट डिटेल देने वाला हूं कि आप WhatsApp banking को कैसे यूज कर सकते हैं। सो गाइज, मैं हूं नीलेश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सुपर टेक्नोलॉजी में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपका Kotak महिंद्रा बैंक में अकाउंट है तो आपको ये नंबर सेव करना है zero double two double six double zero six zero double two, या फिर अगर ICICI bank में है या फिर HDFC bank है तो उनका नंबर मैं आपको पर्टिकुलर इस video के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। उस नंबर को सेव करके आप उसका WhatsApp banking इस्तेमाल कर सकते हैं। इस नंबर को सेव करने के बाद दोस्तों सीधे आपको अपना व्हाट्सएप ओपन करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको हाई लिखकर मैसेज करना है। जैसे ही आप मैसेज करेंगे तो आपको Kotak bank की तरफ से रिप्लाई आ जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको सर्विसेज के बारे में बता दिया गया है कि कौन-कौन सी सर्विसेज आप WhatsApp banking में इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपने बैंक अकाउंट को मैनेज कर सकते हैं, credit card, debit card, eight double one, ATM या फिर ब्रांच को लोकेट कर सकते हैं, अपने प्रोफाइल को अपडेट कर सकते हैं, या फिर आप अप्लाई नाउ कर सकते हैं। डेबिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर न्यू बैंक अकाउंट ओपन करना है तो आप उसके लिए भी यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों जो भी सर्विस को आपको इस्तेमाल करना होगा सिंपली उस सर्विस के नंबर को आपको यहाँ पर टाइप करके सेंड कर देना है। जैसे यहाँ पर मैं अपने बैंक अकाउंट को मैनेज करना चाहता हूँ तो यहाँ पर वन लिख के हम यहाँ पर मैसेज कर देंगे। जैसे ही आप मैसेज करेंगे तो आपको रिप्लाई आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपके सामने लिस्ट आ गया है कि आप अपने अकाउंट को कैसे मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपने अकाउंट बैलेंस चेक कर सकते हैं, लास्ट थ्री ट्रांजेक्शन देख सकते हैं, स्टेटमेंट रिक्वेस्ट देख सकते हैं, चेकबुक का स्टेटस देख सकते हैं। अगर आपने चेकबुक का रिक्वेस्ट लगाया है तो उसका स्टेटस देख सकते हैं। आप अपना सीआरएन नंबर वगैरह जान सकते हैं। बहुत सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। जैसे दोस्तों यहाँ पर मैं अपने अकाउंट का बैलेंस चेक करना चाहता हूँ तो सिंपली यहाँ पर वन टाइप करके सेंड करेंगे तो हमारे अकाउंट का बैलेंस यहाँ पर बता दिया जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि अकाउंट बैलेंस आपका लास्ट फोर डिजिट का अकाउंट नंबर लिखा रहेगा और यहाँ पर आपको आपका अकाउंट बैलेंस बता दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगर आपको अपना सीआरएन नंबर पता करना है तो यहाँ पर सिक्स लिख के आपको सेंड कर देना है। सीआरएन नंबर सिक्स से पता चलेगा। तो यहाँ पर जैसे ही सीआरएन नंबर सिक्स लिख के मैसेज करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि कैसे आपको सीआरएन नंबर पता चलेगा, यहाँ पर बताया जा रहा है। यहाँ पर सीआरएन नंबर पता करने के लिए आपको एसएमएस सेंड करना होगा अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से जो आपके बैंक में रजिस्टर्ड है। इस नंबर पर आपको मैसेज करना है कैपिटल लेटर में सीआरएन। जैसे ही आप मैसेज करेंगे तो आपको सीआरएन नंबर आपके मैसेज में बता दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगर आप अपने चेक का स्टेटस देखना चाहते हैं, अगर आपने कोई चेक लगाया है उसका स्टेटस देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको फोर टाइप करके सेंड करना है।
तो आपके सामने रिप्लाई आ जाएगा। यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपको लास्ट फोर डिजिट का अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर टाइप करके सेंड करना होगा, तभी आपका यहाँ पर चेक स्टेटस बताया जाएगा। तो यहाँ पर चलिए दोस्तों, हम अपने लास्ट फोर डिजिट का अकाउंट नंबर यहाँ पर सेंड कर देते हैं, उसके बाद देखते हैं कि क्या रिप्लाई आता है। यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपको सिक्स डिजिट का यहाँ पर चेक नंबर आपको सेंड करना होगा। जो भी आपने चेक लगाया है, जिसके नाम से चेक इशू किया है, उसका लास्ट सिक्स डिजिट आपको यहाँ पर सेंड करना होगा। जैसे ही आप सेंड करेंगे तो आपके सामने स्क्रीन आ जाएगा। अगर चेक एक्सेप्टेड हो गया है तो एक्सेप्ट आ जाएगा, अगर चेक रिजेक्ट हो गया है तो रिजेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक बात यहाँ पर समझनी है कि यहाँ पर आपने फर्स्ट वाला ऑप्शन ओपन किया है बैंक अकाउंट का। अब यहाँ पर अगर आपको डेबिट कार्ड वाला ऑप्शन ओपन करना है तो यहाँ पर सिंपली आपको हैश टाइप करना है और मेन मेनू में आना होता है। तो यहाँ पर हैश टाइप करके सेंड करेंगे तो आप मेन मेनू में आ जाएंगे। तो जैसे दोस्तों यहाँ पर मैंने हैश टाइप करके सेंड किया तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा मेन मेन्यू आ गया है। अब यहाँ पर दोस्तों अगर आपको डेबिट कार्ड का डिटेल जानना है तो यहाँ पर आपको थ्री टाइप करके सेंड करना होता है। तो यहाँ पर मैंने जैसे थ्री टाइप करके सेंड किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे डेबिट कार्ड के बारे में डिटेल आ गया है कि अगर आप अपने डेबिट कार्ड को एक्टिवेट या डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो वन टाइप करके सेंड करना है। इंटरनेशनल यूजर्स के लिए अगर यूज़ करना चाहते हैं डेबिट कार्ड को तो दो टाइप करके सेंड करना है। कोई नया डेबिट कार्ड अप्लाई करना चाहते हैं तो थ्री है। अगर आप अपने अप्लाई जो आपने अप्लाई किया है डेबिट कार्ड उसका इमेज चाहते हैं तो फोर टाइप करना है। अगर आपका डेबिट कार्ड लॉस्ट हो गया है या गुम हो गया है तो अगर उसको आपको ब्लॉक करना है तो फाइव ऑप्शन आपको चूज करना है। या फिर अगर कोई पिन जनरेट करना चाहते हैं, अगर आपने डेबिट कार्ड नया लिया है उसका पिन जनरेट करना चाहते हैं तो सिक्स ऑप्शन आपको चूज करना होता है। जैसे दोस्तों हमें अगर नया डेबिट कार्ड अप्लाई करना है तो यहाँ हमें थ्री टाइप करके सेंड करना होगा। जैसे ही हम थ्री टाइप करके सेंड करेंगे तो हमारे सामने स्क्रीन आ जाएगा कि आप कैसे डेबिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको एक लिंक दे दिया गया है, इस लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो आप अपने नए डेबिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही दोस्तों आपका लिंक ओपन हो जाएगा कुछ इस तरह का स्क्रीन आएगा। यहाँ पर आपको अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालना होता है और यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना होता है। अगर दोस्तों यहाँ पर आप अपना डेट ऑफ बर्थ और मोबाइल नंबर नहीं डालना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको अपना सीआरएन नंबर डालना होता है। जैसे ही यहाँ पर डाल देंगे उसके बाद आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी आता है, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना होता है। जैसे दोस्तों आप ओटीपी डाल देंगे, ओटीपी डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कंफर्म का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप कंफर्म करेंगे तो कुछ अमाउंट आपके अकाउंट से डेबिट करने के लिए ऑप्शन आ जाएगा, उतना अमाउंट आपके अकाउंट से डेबिट किया जाएगा और आपका डेबिट कार्ड का रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर लिया जाएगा और कुछ दिन में बाई पोस्ट आपके एड्रेस पर डेबिट कार्ड सेंड कर दिया जाता है। अब इसी तरह दोस्तों अगर आप कोई और मैनेज करना चाहते हैं अपने अकाउंट पर, तो जैसे यहाँ पर आप अपने प्रोफाइल को अपडेट करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ पर हैश टाइप करके सेंड करना होगा, क्योंकि आपको यहाँ पर मेन मेनू में आना है। जैसे आप हैश टाइप करके सेंड करेंगे तो आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पर आप मेन मेनू में आ गए हैं। अब यहाँ पर अगर आपको प्रोफाइल अपडेट करना है तो सिंपली आपको सिक्स टाइप करके सेंड करना है तो आपके सामने प्रोफाइल अपडेट के लिए ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पर अगर आपको प्रोफाइल अपडेट करना है तो यहाँ पर वन टाइप करके सेंड करेंगे तो आपके सामने स्क्रीन आएगा नेक्स्ट। अब यहाँ पर दोस्तों आपको दे दिया जाता है। यहाँ पर आप अपने पैन कार्ड को अपडेट कर सकते हैं। अगर आपका पैन कार्ड अपडेट नहीं है तो यहाँ पर आपको kotak dot com slash PAN यहाँ पर ये वेबसाइट दे दी गई है। आप इस वेबसाइट पर विजिट करके आप अपने पैन कार्ड को अपडेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप kotak महिंद्रा बैंक का आप WhatsApp banking इस्तेमाल कर सकते हैं। आई होप दोस्तों कि आपको video पसंद आया होगा। अगर video अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। मन में कोई डाउट या प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स कर सकते हैं और मुझे Instagram पर फॉलो करके वहाँ भी मैसेज कर सकते हैं नीलेश जीरो नाइन फोर, या फिर पर्टिकुलर इस video डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहाँ से भी फॉलो कर सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इस तरह नॉलेजेबल एंड यूजफुल video लाता रहता हूँ। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट video में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।